नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी हिस्ट्री सीरीज़ में, जिसमें कि इससे पहले चैप्टर में हमने आपको बताया कि किस तरह से छठवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक कावेरी डेल्टा के क्षेत्र में नए नए राज्यों का विकास होता है और वहाँ पर किस तरह से उनका शासनकाल चलता है। तो यहाँ पर आज हम जानेंगे दिल्ली सल्तनत के बारे में, जिसमें कि जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है और इतिहास में देखा था चैप्टर नंबर टू में, जहाँ पर हमने जो कावेरी डेल्टा है दक्षिणी क्षेत्र, वहाँ पर हमने देखा कि बहुत से जो राज्य हैं वे अपने केंद्र बना चुके थे। इस तरह से हमने जो दो चैप्टर नंबर टू था वहाँ पर हमने देखा था कि दिल्ली सल्तनत का वहाँ पर कहीं भी कोई जिक्र नहीं आया था। इसका कारण क्या था? इसका कारण यह था कि जो दिल्ली था वो जो महत्वपूर्ण शहर जो बना है वह बना है बारहवीं शताब्दी में। तो हमने लगभग छठवीं से ग्यारहवीं शताब्दी तक का अध्ययन कर लिया था, लेकिन जो दिल्ली शहर बना है वह बारहवीं शहर में बना है। तो पहले जो यहाँ पर तोमर राजपूतों के काल में दिल्ली साम्राज्य की राजधानी बनी। इसके बाद बारहवीं सदी के मध्य में तोमरों और तोमरों को अजमेरों के चौ अजमेर के चौहानों ने क्या कर दिया, परास्त कर दिया। चौहान जो चहमान नाम से हमने इनको जिनका जिक्र हुआ है, इनके बारे में हमने जाना था। तो तोमरों और चौहानों के राज्यकाल से ही जो दिल्ली है यह वाणिज्य, वाणिज्य यानी कि बिजनेस का जो या वो कह सकते हैं कि वहाँ पर जो हो रहा था बिजनेस वो बहुत ही क्या इसका बहुत ही केंद्र, महत्वपूर्ण केंद्र बन गया था। तो इस शहर में बहुत सारे समृद्धशाली जैन व्यापारी रहते थे जिन्होंने अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया। यहाँ दिल्ली वाल कहे जाने वाले सिक्के भी ढाले जाते थे जो काफ़ी प्रचलन में थे। तो एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये दहली वाल क्या है? तो दहली वाल क्या है? यह क्या है, एक सिक्के हैं जो कि दिल्ली में क्या करे जाते थे, आ, इनका प्रचलन होता था। तो यहाँ पर हम एक मानचित्र देख पा रहे हैं जिसमें कि तेरहवीं और चौदहवीं सदी में दिल्ली सल्तनत में कुछ शहर हैं उनको दिखाया गया है। देखिए आप यहाँ पर फिरोजाबाद, फिरोज शाह कोटला और जो कि अभी क्रिकेट का स्टेडियम भी यहाँ पर है। इसी तरह से जहाँ पनाह, सिरी, हौज साख, तुगलकाबाद, आदिलाबाद, ये उस समय यहाँ पर कुतुब मीनार भी स्थित है। तो इस तरह से ये उस समय का मानचित्र है। इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि तेरहवीं सदी के आरंभ में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई और इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी भी बन गई जिसका नियंत्रण इस भारत उपमहाद्वीप के बहुत बड़े क्षेत्र पर फैल गया। तो जिस इलाके को हम आज दिल्ली के नाम से जानते हैं वहाँ क्या हुआ, बहुत सारे सुल्तानों ने अपने नगर बसाए। यहाँ पर दिल्ली एक कुहाना आपको यहाँ पर दिख रहा है, दिल्ली एक कुहाना ये तो यहाँ पर क्या है, श्री यहाँ पर सिरी है, जहाँ पनाह है, ये सारे के सारे क्या हैं, दिल्ली उस समय के नए शहर हैं। तो यहाँ पर तालिका है, एक दे रखी है एक टेबल जिसमें कि दिल्ली के जो शासक हुए हैं उनका क्रमवार उनका क्रम दिया हुआ है, क्योंकि ये एग्ज़ाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। दिल्ली सल्तनत को इतिहास का इतिहास विषय के अंतर्गत बहुत ही इम्पोर्टेंट माना गया है। तो इसमें हम देखते हैं तो राजपूत जो सबसे पहले दिल्ली जो शासक था वह राजपूत वंश था, उस पर शासन, जिसमें कि तोमर तोमर लोगों का यहाँ पर शासन था आरंभिक बारहवीं शताब्दी से ग्यारह सौ पैंसठ तक। जिसके बाद कन कनंगपाल ने 1130 से 1145 तक यहाँ पर राज किया। उसके बाद चौहानों ने इनको परास्त किया। चौहानों ने ग्यारह सौ पैंसठ से ग्यारह सौ बयानबे तक यहाँ पर राज किया। पृथ्वीराज चौहान ने ग्यारह सौ पचहत्तर से ग्यारह सौ बयानबे तक यहाँ पर राज किया। उसके बाद यहाँ पर तुर्कों का आक्रमण हुआ। तुर्कों ने 1206 से 1290 तक राज किया, जिसमें कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने पृथ्वीराज यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान इनके साथ युद्ध किया और 2000 जो 1206 से 1210 तक कुतुबुद्दीन ऐबक ने राज किया। शमसुद्दीन इल्तुतमिश ने भी यहाँ पर राज किया, जिसने कि 1210 से 1236 तक राज किया। आप जानते हैं जो जो कुतुब मीनार है जिसका निर्माण काम शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, उसको जो समाप्त किया, उसको पूरा किया, वह इल्तुतमिश ने किया था। फिर इल्तुतमिश की पुत्री रजिया सुल्ताना ने भी 1236 से 1240 तक यहाँ पर राज किया। उसके बाद गयासुद्दीन बलबन ने दिल्ली पर राज किया बारह से बारह सौ सत्तासी तक। और इसी तरह से इनके बाद यहाँ पर खिलजी वंश का शासन हुआ। खिलजी वंश में जलालुद्दीन खिलजी ने, उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर शासन किया। उसके बाद खिलजी वंश के बाद तुगलक वंश का दिल्ली पर शासन हुआ। उसमें गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद तुगलक और फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली पर शासन किया। उसके बाद सैयद वंश आया। सैयद वंश में खिज्र खान ने यहाँ पर चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्कीस तक राज किया। उसके बाद लोदी वंश आया। लोदी वंश के बहलोल लोदी ने चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ उन्नबे तक वहाँ पर राज किया, नवासी तक वहाँ पर राज किया। इसके बाद हम देखते हैं दिल्ली के सुल्तानों के बारे में। हमने अभी बहुत सारे सुल्तानों के नाम पढ़े हैं, तो हम इन सुल्तानों के नाम देखते हैं। तो अभिलेख, सिक्कों और स्थापत्य जो भवन निर्माण कला के माध्यम से काफ़ी सूचनाएँ मिलती हैं, लेकिन जो महत्वपूर्ण इतिहास है, तारीखें हैं, ये सब सुल्तानों के शासनकाल में प्रशासन की क्या हुई थी, भाषा, जो फारसी भाषा में ये लिखे गए थे। ठीक है, तो ज़्यादातर तो हमें भवन निर्माण कला सिक्कों से ही पता चलता है, लेकिन जो मेन पता चलता है वो पता चलता है जो उस समय जो डेट्स लिखी गई होंगी उस समय के लोगों के द्वारा, उनसे उस समय के शासनकाल के बारे में पता चलता है। तो यहाँ पर आप कुछ चित्र भी देख पा रहे हैं कि किस तरह से कागज़ को वो बना रहा है, फिर कागज़ों पे वो किस तरह से लिख रहे हैं, उसके लिए क्या-क्या।
काम वे कर रहे हैं। तो यहाँ पर तवारीख के लेखक, सचिव, प्रशासक, कवि और दरबारियों जैसे सुशिक्षित व्यक्ति होते थे जो घटनाओं का वर्णन भी करते थे और शासकों को प्रशासन संबंधी सलाह भी देते थे। वे न्याय संगत शासन पर बल देते थे। न्याय संगत शासन का मतलब होता है कि करप्शन फ्री, यानी कि जहाँ पर न्याय हो, जहाँ पर जो आपका करप्शन हो वो ना हो, वो न्यायप्रिय शासन को आपको देते थे महत्व। इसके बाद हम यहाँ पर चित्र में देख पा रहे हैं, हमने बताया कि पांडुलिपियों को यहाँ पर तैयार किया जा रहा है, कागज़ तैयार किया जा रहा है, लेखन सामग्री तैयार की जा रही है, लेखन किया जा रहा है, तो जिल्द तैयार की जा रही हैं। तो इस तैयार करने का मतलब क्या है कि उस समय की जो पुस्तकें हैं वो अभी तक भी हैं, वो कागज़ अभी तक भी हैं। इसका मतलब क्या है, उनको उस तरीके से बनाया गया है। आज की जो कागज़ हैं वे ज़्यादा समय तक नहीं रहने वाले हैं, उनको कोई ना कोई खा लेगा या वो पानी या धूप आग के प्रभाव से जल्दी समाप्त हो जाएंगे। लेकिन उस समय के जो कागज़ थे वे बहुत ही डिफरेंट प्रोसेस से बनाए जाते थे, बहुत समय लगता था उनको बनाने में, इसलिए वो अभी तक जीवित हैं और हम उनसे इतिहास की बहुत सारी जानकारियों को पढ़ पा रहे हैं। न्याय चक्र तेरहवीं सदी के इतिहासकार फ़ख ए मुदबीर ने लिखा था कि राजा का काम सैनिकों के बिना नहीं चल सकता, सैनिक वेतन के बिना नहीं जी सकते। वेतन आता है कहाँ से? किसानों से, और जो किसानों से जो टैक्स लिया जाता है वहाँ से आता है। मगर किसान भी राजस्व तभी चुका सकेंगे जब वे खुशहाल होंगे, जब वे प्रसन्न होंगे, जब वे संपन्न होंगे। और ऐसा तभी हो सकता है जब राजा क्या करे, न्याय और ईमानदार प्रशासन को बढ़ावा दे। तो देखिए उन्होंने पूरा का पूरा जो वर्णन कर दिया है कि किस तरह से एक किसान और एक राजा का रिलेशन है, उसका राज्य तभी समृद्ध है जब किसान समृद्ध है। इसलिए इस पूरी समृद्धि को बनाए रखने के लिए उसने न्याय को सर्वोपरि माना है। यदि न्याय और ईमानदारी और ईमानदारी भरा प्रशासन है तो सभी खुशहाल रहेंगे, राजा भी समृद्ध होगा और किसान भी समृद्ध होंगे। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि कुछ बातें ध्यान में रखें कि तवारीख के लेखक नगरों में रहते थे, गांव में बहुत कम रहते थे, शायद ही कोई रहता था। वे अक्सर अपने इतिहास सुल्तानों के लिए उनके ढेर सारे इनाम इकराम पाने की आशा में करते थे। ये लेखक अक्सर शासकों को जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह देते थे। उनके विचारों से सारे लोग सहमत नहीं भी होते थे, लेकिन राजा उनकी बात को मानते थे और इसी तरह से ये चलता रहता था। तो जो 1236 ईस्वी में सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी कौन थी? रजिया सुल्ताना। वे क्या करी? सिंहासन पे वे बैठी। उस युग के इतिहासकार मिन्हाज सिराज ने स्वीकार किया कि वह अपने सभी भाइयों से अधिक क्या थी? योग्य और सक्षम थी। तो इसके बाद जो लेकिन फिर भी वह एक रानी को शासक के रूप में मान्यता नहीं दे पा रहा था। दरबारी जन भी उसके स्वतंत्र रूप से शासन करने की कोशिश कोशिशों से क्या नहीं थे, प्रसन्न नहीं थे। तो सन 1240 में उनको गद्दी से हटा दिया गया। तो इससे भी उस समय के लोगों की मानसिकता का पता चलता है कि उस समय लोगों की मानसिकता किस तरह से थी। वे महिला प्रधान समाज को बढ़ावा नहीं देना चाह रहे थे, वे महिला के प्रशासक होने पर जोर नहीं दे रहे थे। तो तो इस तरह से रजिया के बारे में जो मिन्हाज सिराज हैं उनका विचार है, वे क्या कहते हैं, यहाँ पर उन्होंने लिखा हुआ है कि मिन्हाज सिराज का सोचना था कि ईश्वर ने जो आदर्श समाज व्यवस्था बनाई है उसके अनुसार स्त्रियों को पुरुषों के अधीन होना चाहिए और रानी का शासन इस व्यवस्था के विरुद्ध जाता था। अर्थात रानी यदि शासन करेगी तो वह पुरुषों के अधीन नहीं होगी बल्कि पुरुष स्त्री के अधीन हो जाएंगे। इसलिए वह पूछता है, खुदा की रचना के खाते में उसका ब्यौरा चूँकि मर्दों की सूची में नहीं आता, इसलिए इतनी शानदार खूबियों से भी उसे आखिर क्या हासिल हुआ। अर्थात जो रानी रजिया सुल्ताना हैं उनमें बहुत सारी खूबियां हैं, वे बहुत अच्छी योद्धा हैं, बहुत अच्छी शासक भी हैं, लेकिन अगर उनको शासन हासिल नहीं हो रहा है तो उन खूबियों का क्या मतलब क्या है, आ, मतलब बन जाता है। तो रजिया ने अपने अभिलेखों और सिक्कों पर अंकित करवाया कि वह सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। आधुनिक आंध्र प्रदेश के वारंगल क्षेत्र में किसी समय काकतीय वंश का शासन था। तो उस वंश की रानी रुद्रम्मा देवी, जो कि बारह सौ बासठ से बारह सौ नब्बे के व्यवहार से रजिया का व्यवहार बिल्कुल विपरीत था। रुद्रम्मा देवी ने अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखवाकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया था। एक और महिला शासक थी कश्मीर की रानी दिद्दा। तो यहाँ पर उस समय काल की जो रानियाँ थी, जो महिलाएं थी, उनका कुछ वर्णन दे रखा है। तो उनका नाम दिद्दी बड़ी बहन से निकला है। तो जाहिर है प्रजा ने अपनी प्रिय रानी को एक स्नेह भरा संबोधन दिया होगा।
तो यहाँ पर उस समय की स्त्री शासकों का जो बनना था वह बहुत कठिन था, इसीलिए उनके वर्णन यहाँ पर दिए गए हैं। तो अब हम देखते हैं मानचित्र में, तो शमसुद्दीन जो इल्तुतमिश है उन्होंने किन किन प्रमुख शहरों को जीता है और अपने साम्राज्य का विस्तार किया है, दिल्ली सल्तनत का विस्तार किया है। तो वो यहाँ पर कुछ आपको बहुत कितना विस्तार ये आपको देख पा रहे हैं। वर्तमान में जो आपका बिहार है, राजस्थान है, यहाँ पाकि वर्तमान पाकिस्तान और अफगानिस्तान तक दिल्ली सल्तनत का विस्तार हुआ था। यहाँ पर देखिए बहुत सारे नए राज्य, उस समय के नए राज्य आपको दिख रहे हैं, जो अफगानिस्तान में राजकोट, इस तरह से नंदाना, पाकिस्तान में लाहौर, मुल्तान, ये सब के सब क्या थे। और इस तरह से आप यहाँ पर पूर्व में भी देख पा रहे हैं लखनौती, ये सारे के सारे दिल्ली सल्तनत के हिस्से हुआ करते थे। तो तेरहवीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों में दिल्ली के सुल्तानों का शासन गैरिसनों यानी कि रक्षक सैनिकों की टुकड़ियों के निवास के लिए बने मजबूत किलेबंद शहरों से परे शायद ही कभी फैला हो। अर्थात जो क्या थे दिल्ली के सुल्तान थे, उनके जो रक्षक जो सैनिक टुकड़ियाँ थीं वे क्या नहीं हुई हैं, शहरों से आगे नहीं गई हैं, यानी कि वे इधर उधर कहीं नहीं गई। शहरों से संबंध लेकिन उनसे दूर भीतरी प्रदेशों पर उनका नियंत्रण न के ही बराबर था और इसलिए वह आवश्यक सामग्री, रसद आदि के लिए व्यापार, कर या लूटमार पर ही निर्भर रहना पड़ता था। तो दिल्ली से सुदूर बंगाल और सिंध के गैरिसन शहरों का नियंत्रण बहुत ही कठिन था, क्योंकि हमने अभी अभी मानचित्र में देखा है कि बहुत दूर दूर तक क्या थी, दिल्ली सल्तनत की आ, सीमा थी। तो वहाँ पर क्या नियंत्रण करना बहुत कठिन हो गया था। अभी हमने देखा कि जो ये गैरिसन हैं, जो ये सैनिक हैं, जो यहाँ पर हैं, इन क्षेत्रों में हैं, सुदूरवर्ती क्षेत्रों में हैं, इनका क्या नहीं था, दिल्ली सल्तनत से ज़्यादा कॉन्टैक्ट नहीं था, क्योंकि बहुत डिस्टेंस था इनके बीच में। तो ये क्या करते थे, यहाँ पर लूट मार करते थे आ, और लोगों से आ, कर लेते थे और इस तरह से अपना गुजारा चलाते थे। तो इस तरह से बगावत, युद्ध, यहाँ तक कि ख़राब मौसम से भी उनके संपर्क के नाजुक सूत्र छिन्न भिन्न हो जाते थे। अर्थात वहाँ पर पता ही नहीं चलता था कि आ, रा, राजा को कि अगर कोई कहीं से आ, कोई सूचना संपर्क सूत्र भी है तो वह खराब मौसम के कारण वह नहीं पहुँच पाता था। तो शासन को अफगानिस्तान से आने वाले हमलावरों और उन सूबेदारों से बराबर चुनौती मिलती रहती थी जो जरा सी कमजोरी का आभास मिलते ही विद्रोह का झंडा खड़ा कर देते थे, अर्थात वे वहाँ से युद्ध कर लेते थे। तो इन चुनौतियों के चलते सल्तनत बड़ी मुश्किल से किसी तरह अपने आप को बचाए हुए थी। इसका विस्तार हुआ गयासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के राजकाल में। अब आगे देखते हैं कि सल्तनत की जो भीतरी सीमाएँ थी इनमें अभियान चले और इन अभि-, अभियानों का जो लक्ष्य था वह था गैरिसन शहरों की पृष्ठभूमि में स्थित जो भीतरी क्षेत्र थे उनको मजबूत करना, उनकी स्थिति को मजबूत करना। तो इन अभियानों के दौरान गंगा यमुना के दुआब से जंगलों को साफ कर दिया गया और शिकारी जो संग्राहक थे और चरवाहे थे, हमने इनके बारे में पहले पढ़ा हुआ है, जो कि राजा को कर देते थे, तो उनके पर्यावास से उन्हें खदेड़ दिया गया, उनको वहाँ से हटा दिया गया। वह ज़मीन किसानों को दे दी गई और कृषि कार्य के लिए उनको प्रोत्साहन किया, प्रोत्साहित किया गया। तो व्यापार मार्गों की सुरक्षा और क्षेत्रीय व्यापार की उन्नति की खातिर नए किले और शहर नए नए बसाए गए। और यहाँ पर जो दूसरा विस्तार हुआ वह सल्तनत की बाहरी सीमा पर हुआ। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में दक्षिण भारत को लक्ष्य करके सैनिक अभियान शुरू कर दिया गया। हमने जब मैप में देखा था वहाँ पर दक्षिण भारत में उनका कोई भी अटैक नहीं था, यानी कि दिल्ली सल्तनत वहाँ पर दक्षिण भारत में नहीं थी, लेकिन अब उन्होंने वहाँ पर विस्तार करने की सोची। और ये अभियान जो थे वे मोहम्मद तुगलक के समय में अपनी चरम सीमा पर थे, यानी कि जो दक्षिण की तरफ जो अभियान चलाए वे मोहम्मद तुगलक ने बहुत ज़्यादा चलाए। इन अभियानों में सल्तनत की सेनाओं में हाथी, घोड़े, गुलाम और मूल्यवान जो धातुएँ थी वे अपने कब्जे में वहाँ से ले ली। तो दिल्ली सल्तनत की सेनाओं की शुरुआत अपेक्षाकृत बहुत कमज़ोर थी, मगर डेढ़ सौ वर्ष बाद मोहम्मद तुगलक के राजकाल के अंत तक इस उपमहाद्वीप का एक विशाल क्षेत्र इसके युद्ध अभियान के अंतर्गत आ चुका था। यानी कि उन्होंने पूरे भारत उपमहाद्वीप पर अपने युद्ध अभियान छेड़ दिया और उनको अपनी सल्तनत में मिलाने की कोशिश की। तो इनके शत्रुओं की सेना को परास्त किया गया और शहरों पर इन्होंने कब्जा किया। इसके सूबेदार और प्रशासक मुकदमों में फैसले खुद सुनाते थे और साथ ही साथ किसानों से वे टैक्स भी वसूलते थे, कर वसूलते थे। लेकिन इतने विशाल क्षेत्र पर इनका नियंत्रण किस सीमा तक और कितना प्रभावी था, इसके बारे में हम जानते हैं। तो यहाँ पर आप मान एक चित्र देख पा रहे हैं जिसमें कि दिल्ली सल्तनत देखिए, दिल्ली सल्तनत दिल्ली जो है वह कहाँ स्थित है, लेकिन इसकी जो आ, जो सीमाएँ हैं, जो इसके राज्य हैं वो गुजरात में इसका बारह सौ निन्यानबे, तेरह सौ तीन, तेरह सौ एक, यहाँ पर देखिए कितने दूर दूर तक क्या है दिल्ली सल्तनत का क्या हो गया है, विस्तार हो गया है। दक्षिण में पूरा होयसल, यहाँ पर वर्तमान तमिलनाडु में तंजावुर, मदुरई, मदुरई आदि क्षेत्रों तक सैनिक अभियान दिल्ली सल्तनत ने चलाए। तो आगे हम देखते हैं कि बारहवीं सदी के आखिरी दशक में यहाँ पर अल इस्लाम मस्जिद तथा उसकी मीनारें, जहाँ पर जामा मस्जिद दिल्ली के सुल्तानों के द्वारा बनाई गई। तो सबसे पहले ये शहर में विस्तृत की गई, यहाँ पे चित्र में आपको दिख रहा है, यहाँ पर कुतुब मीनार का चित्र हुआ है।
तो वो यहाँ पर ये इल्तुतमिश ने इनका निर्माण, इसका निर्माण पूर्ण करवाया था, जबकि अलाउद्दीन खिलजी ने इसको बनाना, जो कुतुबुद्दीन ऐबक हैं, इन्होंने इसको बनाना शुरू किया था। तो मस्जिद मस्जिद क्या होती है? यह एक अरबी शब्द होता है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ऐसा स्थान जहाँ मुसलमान अल्लाह की आराधना में सजदा सजदा का अर्थ होता है घुटने और मा, माथे को ज़मीन पर टिकाना। तो जामा मस्जिद वह मस्जिद होती थी जहाँ अनेक मुसलमान एकत्रित होकर के साथ साथ नमाज़ पढ़ते थे। नमाज़ की रस्म के लिए सारे नमाजियों में से सबसे अधिक सम्मानीय और विद्वान पुरुष को इमाम के रूप में चुना जाता था। इमाम शुक्रवार की नमाज़ के दौरान धर्मोपदेश खुतबा भी देता था। तो इमाम के दौरान मुसलमान मक्का की तरफ मुँह करके खड़े होते हैं और भारत में मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है। आप देख सकते हैं <clears throat> जो अरब देश हैं वे कहाँ हैं, मक्का जो है वह पश्चिम की ओर पड़ता है, तो इसलिए वे मक्का की ओर की दिशा को किबला कहा जाता है। तो यहाँ पे आप चित्र तीन में देख पा रहे हैं बेगमपुरी की मस्जिद। यह मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में दिल्ली में उसकी नई राजधानी थी, जहाँ पर विश्व की शरणस्थली इसको जहाँ पनाह को कहा जाता था। तो यहाँ पर ये आपको दिख रही है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर एक और चित्र है जिसमें कि हम देख पा रहे हैं मोठ की मस्जिद, जो कि सिकंदर लोदी के शासनकाल में यह उसके मंत्री के द्वारा बनाई गई थी। तो दिल्ली के सुल्तानों ने सारे उपमहाद्वीप के अनेक शहरों में क्या बनाई, मस्जिदें बनाई। इससे उनके मुसलमान और इस्लाम के रक्षक होने के दावे को क्या मिलता है, बल मिलता है। समान आचार संहिता और आस्था का पालन करने वाले श्रद्धालुओं के परस्पर एक समुदाय से जुड़े होने का इससे बोध होता है और <clears throat> इससे ये बोध कराने में क्या होती हैं, ये मस्जिदें सहायक होती हैं। तो एक समुदाय का अंग होने के बोध को प्रबल करना जरूरी भी था, क्योंकि मुसलमान अनेक भिन्न भिन्न प्रकार की पृष्ठभूमियों से आते थे। तो इस तरह से हमने बहुत सारी चीज़ें अभी देखी हैं। इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे खलजी वंश और तुगलक वंश के बारे में। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।